हज़र आती हुई लेक्साइट की अगर बात करें तो हम देख सकते हैं एक शॉट कावर्ज बैकपट स्क्वेर लेक एक शॉट मिड़ॉन के शेतर में किलाडी इसी बीच ये गेंड पहली गेंड तेज तर्रार गेंड करने की चाहाद जता ही लेकिन आउपस्टम के काफी जा अपने बॉलिंग मार्क पर इस बीच ये गेंड तोड़ी से लल्चाती हुए गेंड फ्लिक किया है गेंड आती हुए लॉगान के शेतर में वहाँ पर खेलाडी तैनाथ खुबसूरत फ्रेलिंग एक रंड चैल कदमी करते हुए पूरा किया बल्लेबाज ने इस एक रंड के साथ बल्लेबाज में अपना पाता जरूर खुला अगली गेंड लेकर तयार फिरसे एक बार गेंड बाज अपने बॉलिंग मार्क पर इस बार तेज तर्रार गेंड थी तेज गति की गेंड थी जाकते रहोगा आदेश देती हुए गेंड कीपर के दास्तानों में सुरक अपने बॉलिंग मार्क पर इस बीचे गेंड इस बार बैक का मोटा किनारा लेकर गेंड जाती हुए डिकलेर जोन की तरफ फ्रटमेंड के शेतर में एक रण एक रण से जादा कुछ नजर नहीं आता हुए सिंगल सिंगल से रणों की रण संक्या को आगे बढ़ाने की कोशिश आगे बढ़ाने की मोहीम इस वक्त जारी है और इस एक रण के साथ स्कोर बोर्ट पर नजर डालें तो स्कोर बोर्ट पर तीन रण दर्शाते हुए स्कोर काट पर पिल्कुल दोनों ही टीम में काफी ब प्रफॉर्मस करते हुए इस टाइम इक सोगें दावा में पिलाडी के निचे कोई गलती नहीं कोई चूप नहीं विकर का बता हुआ एक बड़ा जग का जरूर लगता हुआ अक्षे आउ खोगर जगते हुए अक्षे के अगर बात करें को निची वोई कुरन बना कर पावलेन की रा लगता है अक्षे की अगर बात करोते हैं घ्रफियकरन बना कर पॉवलेन कि दा लॉटूके नहीं पर अब देजय थिनें पर नहीं कर अंदो लेलाई वाहिए बाच्वेन इले मिलन चिकिंगा यह स्कूल है बीजिम लगे बीजिए बबशी जोटे जोटे रुड़े गाल जोटे लिए जोटे असर जोटे नहीं जोटार गळगे अगली गिलिक तो यार वोगल तॉस गें थी इस बार यह गेंग, इस बार यह गेंग, इस बार यह गेंग, इस बीडिफुल दिलिवरी, दोड़ती है पिडिफुल ईख़ की चैप्टन आई, इस बार आगा हूं स्ञासूतों के ऐस इना की दोड़ती है,र्माइछ आपन प्ली आ रिकॐस हूं आप सीच स olması आघर्तौ, बाद ना पहला बना अपहला ना पहला केले बना फुले तया है अंग्या नि खाल जोल के ले चाक्ने नी डबल बल पेस्ट नाले मत्ते जुने अपलोड केले है बेले नुदियो नेट के आया है थारा 40 प्रेसे दाइज है चर एंशी बीड एंशी किष्णा या है कोड़ी बारत था कि मुष्यी एसे लिए घंशे है इस भी दियिक रही है अल्थी पूर्टस अल्थी एक ट्रिक याली आरे है लॉट आला जारह 시작 गुट भी दियरी एड़ी यहां पर दाली जारी नेक्स मैच की अगली गेंद जो भी टीम जी दाजिल करेंगी जो भी टीम जी दाजिल करेंगी वो डारीक्स सेमी फाइनल में प्रवेश करेंगी यह जीज दान में रखें प्रवेश करेंगी जो भी टीम जी तासिल करेंगी आज जी की टीम जी तेम जी तेम आज जाएगी इस बीच ये गेंद इस बार कार्पेट के सारे के लागे स्ट्रोक गेंद आते हैं लागान के शेत्र में एक रंग जरूर मिलेगा एक रंग से जादा कूछ नहीं आज जाएग से लागे जिएटार एक रुच्छ फेर नहीं हो बारा मैं में मैं आज तासरे कुर्ण गेंद श्थारिंश कि अन्वतार श्थार शौट्पटर में मिलेख जाएग। यहां पर बात करें लॉट हो चुका है और जो भी टीम यहां पर जीत हासिल करेगी वो टायरेक्स सेमी फाइलन में प्रवेश करेगी लास मैं स्कामाठी ने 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 लेक्स मैच शेंडोबा स्पोर्च वर्सेज बगरपादा सथी आई स्पोर्च कैप्टन आना है टॉस के लिए इस बार ये गेंड लेक्स टम के काफी ज्यादा बाहर वाइड बॉल का इशारा आपायर की तरफ से आता हुआ अध्रीक रनों में एक रन शुमार होता हुआ स्कोर जा पहुचा है ग्यार रनों पर शेंडोबा स्पोर्च कैप्टन शॉटपीज गेंड थी पूल पावरफूल वंडरफूल एंड सक्सेस्फुल छेरर क्या बात है दीपक की अगर बात करें तो दीपक काफी महेंगे इस वक्त साबित होते हुए काफी खराद गेंड जिकर रहे हैं शॉट पीज गेंड करने जा रहे हैं लेकिन गेंड बिल्कुल लल्चाती में गेंड कर बैठते हैं और यहां पर बड़े हिटर जरू देखने मिल रहे हैं शेंडोबा स्पोर्ट्स कैप्टन शेंडोबा स्पोर्ट्स कैप्टन आपको आना है टॉस के लिए पॉलना पीपक्षे से पार सच्चे होते हुए सागर रहे हैं अपी अच्छे फॉर्म है सागर दो चोके एक चोका और एक शिक्स लगा कर बले बाजी करते हुए नजरा रहे हैं इस बार बाड़ा हीट करना चाह रहे थे गल्थी कर बैठे गें शरी से जाटा कराई विक्टो का फनीचर नस्तो नाबूत करती हुए एक एंद और सागर की इनिंग पर यहाँ पर अंकुष लगता हुआ कुछ रन खर्च किये दीपक ने लेकिन का जाता है कि कुछ पाने के लिए कुछ पूना पड़ता है उसी तरीके का द्रिश्ची देखने मिला दो बड़े हिट के बाद सागर जैसे होनाहार बल्लेबास को आउट किया और पविलेन की लॉक्टें पर मजबूर किया बिल्कुल 17 का आकड़ा टैनेस रिकेड में अशूब आकड़ा माना जाता है और बिल्कुल यहाँ पर रनो के अगर बात करें तो 17 के आकड़े पर विकेड गिरता हुआ सत्रा का आकड़ा भारी पड़ता हुआ इस वक्त गुड़ बॉय के इन्वी दिवा की टीम को नए बल्लेबाज सूरच को भिजा गया है सागर की बजाए सूरच बल्लेबाजी कमान पर जाते हुए नज़र आ रहे हैं और सत्रा की अगर बात करें तो सत्रा रन अंतर राच्छी क्रिकेट में ये नंबर को आँ कैसे बूल सकते हैं इमिडिवलियर इस दिग्री में खेलने वाला बल्लेबाज है राजवर दा आईए आज आपी हमारे सब करता धरता है तो आई आपके शुबातों से टॉस क्या जाएगा इस बार मिस टाइमिंग शूप है गेंदवा में है किलारी गेंग की नीचे कोई गल्ती नहीं कोई चूप नहीं विकेट का बतन सागर का आउट होने के बाद यहाँ पर सुरज जेरो पर आउपकर पविलन की रा लोकते हुए सत्रा का अशूब आकड़ा इस वक्त मनलाता हुआ तोस शेंडोबा स्पोर्ट्स फिल्डिंग का बैटिंग शेंडोबा स्पोर्ट्स आपला डिसेजन क्लियर करा प्लीज फिल्डिंग करा इसी वरूबर सलाथ दो ओर की समात्ती के बाद गर्स को 17 रनों पर दर्शाता हुआ अंतिम और आफरी ओर इस वक्त 13 वंदे कर दो वेकित हासिल की यहाँ पर दीपक ने न्यू बैक्समन तूशार गेनबाजी का जिम्मा समाला है नितिन उर्फ खोन नितिन यंग सर है अच्छे गेनबाज है गती के महारती हैं कुछ रुक जाने के बाद ये भी काफी नाम करने वाले है इस गाओं का किके एक्शन काफी प्यारा है पेस है और पेस के साथ साथ वैरियेशन भी वठपूर इस बीच ये गेन तेज तर्रार गेन थी लेकिन आपस्टम के काफी जाता बाहर वाइड बॉल का इशार आपायर की तरक्स जाता हुआ और अत्रिक रनों में एक रन जरूर शुमार होता हुआ स्कोर की अगर बात करें तो सतरा का जो अशु बाकड़ा था वो नांगती हुए टीम जापौची है अत्रा रन उपर कल की मैच की अगर बात करें तो सबसे पहला मुकाबला खेला जाएगा नरेश स्पोर्ट्स तासर वोडरली वर्सेज पोश्मात्र भाहिंदर पाड़ा उसके बाद का मुकाबला होगा भवे 11 वागभिल इस बार करार अप रहार किया गेन जाती वही बैकवर्ट्स के अरलेक के शेतर में एक रन जरूर मिलेगा और एक रन से संतोस्ट करते हुए भवे 11 वर्सेज के उनी सेकेंड मैच खेला जाएगा तीसरा मैच तुनाल स्पोर्ट्स वागभिल वर्सेज कालिका माता स्पोर्ट्स कासर वोडरली तीसरा मकाबला होगा सोनवाई कोलचेट सोनवाई मरुआई कोलचेट के बीच इस बार ये गेंद लहाँन के शेतर में छेरन जुनजार स्पोर्ट्स कोलचेट के साथ सोनवाई मरुआई बालकुम वर्सेज जुनजार स्पोर्ट्स कोलचेट के ये लॉट्स है कल के दिन ये सब टीमें प्रफोर्मेंस करेंगी इस ग्राउंड पर इस टूर्नमेंट पर इस बार थोड़ा सा चेंज अपेस करने का प्रयास किया गेंद को दिशा दी गई गेंद पॉइंट के शेतर में एक रन ज़रूर मिलेगा इस एक रन के साथ स्कोर बोट पर नज़र डालें तो स्कोर बोट पर स्कोर 27 रनो पर दर्शाता हुआ 26 माफ किजीगा 26 रनो पर स्कोर इस वक्त दर्शाता हुआ अगली गेंद लिगर फिर से एक बाज सज्चे होते हुए गेंद बाज अपने बॉलिंग मार्क पर सामना करने के लिए पूरी तरीके से तयार बल्लेबाज लंबे हिट लगाने में माहिर इस बाद तेज तरार गेंद थी कीपर की थोड़ी सी चूक एक रन जरूर मिलेगा 22 के रूप में एक रन से जादा कुछ नजर नहीं आता हुआ इस एक रन के साथ स्कोर जा पोचा है 27 रन ओपर 27 रन्स हो चुके है कीपर की अगर बात करें एक गेंद अभी भी आना शेश नितीन की सोलरन पांच गेंदों में खर्च कर चुके है नितीन अगली गेंद लिकर तैयार फिर से एक बार नितीन इस बार मेंस टाइमिंग सो गेंद हुआ में कुम्सुरत कैच विकेट का बदा होता हुआ और इसी के साथ तीन ओरो का कोटा समात तीन ओर की समाति के बाद पहले बल वोट बोई भी वे कीटी इस माहीं अंहों आ भाडु है